कुछ समय से हम कह रहे थे कि यूपिक रोडवेस की जो बसे हैं उनको प्रवासी भाई बेहनों के लिए उपलब्द करा दीजिए ताकि उनको जो जो पैदल चल रहे हैं वो बसों में बैठ कर सुरक्षा मतलब बसों में बैठ कर सुरक्षित तरह से अपने घर गाउं पहुच पाएं तो हम काफी समय से यह सुझाव दे रहे थे यह मांग कर रहे थे जब एक दिन कई हादसे हुए और हमने देखा कि यूपिकी रोडवेस की जो बसे हैं वो अभी भी सक्रिया नहीं हुई है तो हमने मुख्यमंत्री जी को चिठी लिखी कि हम हजार बस को उपलब्द क करेंगे घाजियाबाद और नॉइडा बॉर्डर पर हम इन बसों को रूख देंगे और आप अगर अनुमती देंगे इसके संचालन के लिए तो जो प्रवासी भाई-बहन दिल्ली और NCR चेत्र से चल रहे हैं उनको हम इन बसों में बिठा कर अपने घर तक पहुंचा दें मुख्यमंत्री जी ने यह एलान किया कि यूपी रोडवेज की 12,000 बसे हैं इनी का इस्तमाल होगा और आपकी बसों की जरूरत नहीं है तो हमने 17 तारिक को सुबह 500 बसे खाजियाबान में खड़ी की थी हमने उनको वापिस भेज दिया अगले दिन उनसे एक और चिठी मिल सब कुछ आदी होना चाहिए यह हमारे पास पहुचा दीजिए तो हमने उनको धन्यवाद दिया कि आपने हमें अनुमती दी है बसों को चलाने के लिए आपको हम लिस्ट उपलब्द कर देंगे तो चार-पांच धंटों बात हमने वह लिस्ट उपलब्द कर दी हैं फिर 11. 11 बजे रात को उनसे एक और चित्थी मिली कि आप अपनी हजार बसें लखनाओ पहुचा दीजिए कल सुबह 10 बजे तो इसमें हमने कहा कि देखिए हमारी बसे खाली दिल्ली से लखनाओ जाएंगी इन बसों का मकसद ही यह था कि गाजियाबाद और नॉइडा से एंसी आर क्षेत्र से जो चल के जा रहे हैं उनको हम बिठाकर उत्तरप्रदेश के गाउं और दिलों में ले जाएं तो इन बसों का लखनाओ तक ठाली चलना तो पूरे मकसद को ही खत्म कर देता है तो हमने उनसे यह सुझा दिया कि देखिए हम खाजियाबाद नॉइडा में इन ब गलत नाम है जो भी है मैं इन चीजों में नहीं पढ़ना चाहती और मैं सरकार पर सवाल भी नहीं उठाना चाहती अगर उस लिस्ट में कुछ ऐसी ऐसे नमबर है जो गलत है कोई बात नहीं हम एक नई लिस्ट भी उनको दे सकते हैं मैं सिर्फ यह कहना चाहती हो कि 17 तारीक को 500 बसे हमने घाजियाबाद बॉर्डर पे खड़ी की थी अगर वो 500 बसे चली होती तो कम से कम 20,000 लोग घर सही सलामत पहुँच जाते हैं कल हमने 900 बसे 500 बसे राजस्थान के बॉर्डर पर और राजस्थान यूपी के बॉर्डर पर और 300 से अधिक बसे जितकी पूरी संक्टल संक्या 900 के करीब थी हमने घाजियाबाद बॉर्डर पे दिल्ली बॉर्डर पे हमने उपलब्द कराएं अब अगर ये बसे चली होती तो कल 36,000 और आज 36,000 लोग अपने घर के लिए सही सलामत सुरक्षा पूर्ण रवाना हो जाते लेकिन हम इस राजनितिक सिलसिले में उल्जे रहे उन्होंने कहा कि लिस्ट गलत है कुछ ये हो रहा है वो हो रहा है हम बसे हमारी पहुंच गई है कल 4 बजे से हमारी बसे बॉर्डर पे खड़ी थी उनको आगे पर्मिट यूपी के जहां पे उन्होंने कहा था कि यहां पे हमें गाजयबाद और नौइडा में दो पॉइंट्स दिये थे यहां तक पहुंचाएं वहां जाने का पर्मिट ही नहीं दे रहे हैं यूपी के अ लगाने हैं इन पे अपने भाजपा की स्टिकर लगाने हैं तो बेशक लगाईए बेशक लगाईए आपको अगर कहना है कि आपने उपलब्द कराई हैं तब भी कराई हैं लेकिन इन बसों को चलने दे क्योंकि जब तक हम इस राजनीतिक उलजन में पड़े रहे हैं जब तक आप अजीब अजीब से बयान दे रहे हैं और तमाम इशूज उठा रहे हैं तब तक हम कम से कम 92,000 लोगों को घर पहुंचा सकते थे और वही 92,000 लोग आज धूप में चल रहे हैं उनके साम तमाम मुसीबतों को धिलते हुए चल रहे हैं तो मैं सिर्फ मुख्यमंत्री इस्ञार जिसे यह आदरे करना चाहती हूँ हमारी बसे वहाँ पे चार बजेतक खड़ी हैं आपको इस्तिमाल करनी हैं तो आप हमें परमिट दिजिये अनुमति दीजिये कि हम उनका सज जालन करना कर सके अगर आपको नहीं इस्तिमाल करनी है तो अभी कोई बात नहीं हम ुए tav始 जिन पहले भैजदिया था 500 बसों उस तरह से हमारे लोग हर जिले में हर शहर में हमारे कारिकर्टा प्रवासी भाई बहन्यों के और अध्याष्ट अध्यु और महामारे से जो प्रिऑ लोग हैं उनकी मदद करें कुंप से करते रहेंगी हमें कोई परवा नहीं है कि आपकी बसे हैं या हमारी बसे हम सिरफ एक सेवा भाव से मदद करना चाह रहे थे तो मैं कहना चाहती हूँ अपने खास तोर से अपने प्रवासी भाई बेहनों से जो इस संकट में हैं और जो पैदल चलके जा रहे हैं कि कॉंग्रिस का एक-एक कार्यकरता एक-एक नेटा आपके साथ है आप उत्तर प्रदेश के जिस दिले से जिस शहर से गुज़रेंगे हमारे लोग आपको मिलेंगे आपको खाना उपलब्द करेंगे आपके लिए पानी उपलब्द करेंगे और हम आपके साथ इस संकट में खड़े हैं धन्यस भाई